जय माता दी दोस्तों, स्पिरिचुअल ध्यान चैनल में आप सबका स्वागत है। आशा करता हूँ महादेव की कृपा आप सबके ऊपर बनी रहेगी। आज मैं आपके लिए 21 दिवसीय साधना फिर से एक लेकर आया हूँ, जो है श्री गंगाराम अघोरी, जो 1008 गंगाराम अघोरी के भाई थे, क्योंकि ये लोग तीन भाई थे, गंगाराम अघोरी, मनसाराम अघोरी और वीर घनश्याम दास। तो इनके जो भाई थे गंगाराम अघोरी जी के, बाबा मंसाराम अघोरी, तो उनकी मैं साधना लेकर आया हूँ। तो साधना में जानने से पहले आप ये जानें कि गंगाराम अघोरी, मनसाराम अघोरी और घनश्याम दास तीनों के कार्य क्या हैं और तीनों कौन थे। तो गंगाराम अघोरी, बाबा गंगाराम जो हैं, तो गंगाराम अघोरी शराब का सेवन, मनसाराम अघोरी मांस का सेवन और वीर घनश्याम दास खून का सेवन करने वाले अघोरी थे। इन्होंने जबलपुर में समाधि ली, मध्य प्रदेश के जबलपुर ज़िले में समाधि ली और भक्तगण यहाँ पर जाते हैं और अपनी मनोकामना पूरी करते हैं। तो ये साधना 21 दिवसीय है। शनिवार को या बुधवार को ये साधना स्टार्ट होगी, चालू करेंगे। इस साधना के लिए आपको क्या-क्या लगेगा इस चीज़ पर आते हैं। गूगल, एक देसी शराब, देसी शराब सफ़ेद की ना हो, लाल की हो, कपूर, फूल, लौंग, इलायची, जायफल, एक रुद्राक्ष की माला, धूप, दो नारियल, नींबू, काला आसन, काले कपड़े और थोड़ा सा मांस। अब मांस किसका लेना है आपको ये बताना है। मांस आपको लेना है सिर्फ और सिर्फ चिकन का, चिकन या जिसको अपन बोलते हैं मुर्गी या मुर्गे का, मुर्गे या मुर्गी का मांस लेकर के आपको अगर हो सके तो उसकी कलेजी ले लें। कलेजी अगर नहीं मिल पा रही है तो मांस उसका चल जाएगा। 21 दिवसीय साधना में शनिवार या बुधवार से जब आप इसे चालू करेंगे, ये आपकी 21 दिन तक प्रत्येक दिन हर दिन लगातार चलेगी। आपको ब्रह्मचर्य का पालन करना होगा, खंडित नहीं होनी चाहिए। अब ये साधना करनी कहाँ है? अब ये साधना आपकी दो तरीक़ों से होगी। अगर आपको प्रत्यक्षीकरण करना है तो आपको इस साधना को शमशान में बैठकर करना होगा, और आपको अगर विशेष कृपा प्राप्त करनी है सात्विक तरीके से तो आप घर पे मांस का भोग ना दें। मांस के भोग के ज़रिए अलावा आप मीठा चढ़ाएं, मीठा चढ़ा करके उनकी एक विशेष कृपा प्राप्त करें, तो वो चीज़ आपके लिए अच्छी और उत्तरदायी होगी आपके लिए। आप अगर इसका प्रत्यक्षीकरण चाहते हैं, इन्हें सामने देखना चाहते हैं, तो आप शमशान में जाएं, शमशान में बैठें, आप अच्छे तरीके से अपना पहले गुरु मंत्र जागृत और अवस्था पर लाएं। गुरु मंत्र से अपना शरीर का कीलन, आसन कीलन और जो बंधन होता है क्षेत्र का, वो बंधन करें, फिर साधना करने बैठें। अन्यथा अगर आपके गुरु नहीं हैं तो इस साधना को ना करें, क्योंकि ये साधना काफ़ी उग्र है, काफ़ी प्रचंड है और काफ़ी ख़तरनाक है। रात के समय ही ये साधना होगी, रात के समय 10 के बाद ये साधना होगी। जब तक आपका साधना के दौरान आपको मांस, शराब, मदिरा कोई भी नशे नहीं करने हैं, मटन चिकन नहीं खाना है सात्विक तौर से अगर कर रहे हैं आप तो, और अगर आप तमस तौर से कर रहे हैं, शमशान में जा कर के कर रहे हैं, तो आप वो सेवन कर सकते हैं, परंतु साधना के आठ घंटे पहले तक, नहीं तो साधना में तमस गुण का ज़्यादा आपके अंदर प्रभाव देखने मिल सकता है। तीसरी चीज़ ये, आपको क्या करना होगा, जैसे शमशान में आप कर रहे हैं साधना, कीलन के बाद आपको मंत्र जाप चालू कर देना है। आपको पहले गणेश मंत्र, गुरु मंत्र, सर्वकार्य साधन मंत्र और फिर बाबा मनसाराम का मंत्र मैं जो बोलकर बता रहा हूँ वो आपको करना है। वो पूरा मंत्र यहाँ पर नहीं दिया जाएगा क्योंकि यूट्यूब पर आजकल आप जानते हैं कट कॉपी पेस्ट वाले लोग बहुत पड़े हैं और बहुत से लोग कंटेंट चुरा करके, मंत्र चुरा करके अपना वीडियो बना करके डाल देते हैं। हाल ही में एक मैंने क्योंकि एक को बोल दिया था कि आपने मरी माता की साधना डाली और आप बोल रहे हैं लोना चमारन के कुंड में डूब डूब के वो मर जाए, काम करके ना आए, तो आपकी इतनी बकत या औकात नहीं है जो मरी माता को आप ये बोलें कि लोना चमारन के कुंड में डूब के मर जाए। और शर्म आनी चाहिए जो ऐसे मंत्र बताता है और शावर मंत्र जो ऐसे शावर मंत्रों का यूज़ करता है। तो शावर मंत्र ये भी है। शावर मंत्र पहले आप थोड़ा सुने। उगे तारा हो सारा वीर मनसा घर लंकाड़ा हाड़ का घना तीस का वाट का मार वैरी के छूटे प्राण मार मूठ मरकट पहुंचा सवा पैर की दखल दिखा सवा पैर का धुआं दिखाऊं। और आगे ये मंत्र गुप्त रखा गया है। तो ये मंत्र आपको कितना करना है, अब बात आती है। ये मंत्र आपको टोटल 21 दिनों में इकतालीस हज़ार बार पढ़ना है। आपके पास अगर माला है तो माला का उपयोग करें, माला के अलावा भी आप इसका उपयोग कर सकते हैं, लेकिन आपको जप संख्या का ध्यान रखना है। दूसरी चीज़ क्या करनी रहेगी आपको, जैसे ही आप जब पूजा करके उठें तो जो औघड़ आसन होता है, औघड़ आसन करके आपको उसका परित्याग करना है आसन का, क्योंकि बिना औघड़ आसन के परित्याग के कोई भी औघड़ की साधना नहीं करनी चाहिए, है ना। हालांकि औघड़ अघोरी हर चीज़ में फ़र्क होता है, अंतर होता है, परंतु इस साधना के लिए आपको औघड़ आसन रखना पड़ेगा, क्योंकि आप एक उस तत्व से जुड़ना चाह रहे हैं, उस तत्व के पास करीब जा रहे हैं जो तत्व बहुत ही भयानक है, है ना। और ये इनका काम क्या है, रही बात ये तंत्रकाट मंत्रकाट, बड़े से बड़े वली, पीर, खबीस, जिन, फ़कीर, हर चीज़ों से ये हटकर हैं। ये बहुत ही कहना चाहिए उच्च कोटि के देव हैं, सम्राट हैं तंत्रकाट के। और ये चीज़ आपको समझनी चाहिए कि हर किसी को एक औघड़ की साधना, अघोरी की साधना करनी चाहिए ताकि वो किसी एक और प्रचंड शक्ति के लिए आगे बढ़ सके। तो आपको अगर ये साधना करनी है तो आप हमारे संस्थान के नंबर पर कॉल कर सकते हैं, आपको डिस्क्रिप्शन में नंबर मिल जाएगा। और अगर आपको ये जानकारी पसंद आई तो उस वीडियो को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। जय माता दी।